एक फोजी का दर्द क्या होता है? उन कुर्सी वालों को दिखाना चाहूंगी, बताना चाहूंगी एक फोजी की मजबूरी? हमें मत चुट्टी दो, मत भता दो, बस काम यही अब करने दो, चाहे वेतन आधा कर दो, पर कुतों में गोली भरने दो, हर हर मोधी, घर घर मोधी, यह नारा सर के पार गया, एक दो कोडी का जेहादी, सैनिक को थपड मार गया, सैनिक को थपड मार गया, अरे थपड खाए गदारों के, थपड खाए गदारों के, इतने भी मजबूर नहीं, हम भारत मा के सैनिक है, कोई भड़े के मजदूर नहीं, कोई भड़े के मजदूर नहीं, अब और नहीं लाचार करो, हम जीते जी मर जाएंगे, खुद को पर शर्माएंगे फोजी वर्दी पर शर्माएंगे या तो कस्मीर उन्हें दे दों अरे सुनरों सुनरों सुनलों और पार कांहे करओ अब भूद दुम्छिति आराम करों तुम कुर्सिंप आराम करों भारत के वे जवानों को ना मर्द बना कर छोड़ा है मा का आचल सच रहे हम दागी भी बन सकते हैं दिल्ली गर यूही मोन रही हम बागी भी बन सकते हैं हम बागी भी बन सकते हैं एक मा कस्मीर में पिटने वाले फोजी बेटे से क्या कहती है जब देखती है कि उसका बेटा किस तरह गदारों से थपड़ खा रहा है तो क्या कहती है कि फोन किया माने बेटे को तूने नाक कटाई है तेरी बेहना से सब कहते बुझ दिल तेरा भाई है बुझ दिल तेरा भाई है अरे ऐसी भी क्या मजबूरी थी एबेटा ऐसी भी क्या मजबूरी थी ऐसी क्याला चारी थी कुछ कुछ कुटों की टोली कैसे तुम सेरों पर भारी थी तुम सेरों पर भारी थी गीदर बेटा पैदा करके वो मा कहती है फोजी से के गीदर बेटा पैदा करके मैंने कोखल जाई है तेरी बेहना से सब कहते बुझ दिल तेरा भाई है बुजदिल तेरा भाई है अब वो फोजी अपनी मा के बात सुनकर कहता है के मा इतना भीला चार नहीं था मा मेरी मजबूरी थी उपर से फर्मान नहीं था चुपी बहुत जरूरी थी सरकारे ही पिटवाती है मा हम कौन गदारों से गोली का आदेश नहीं है दिल्ली के दर्बारों से गिन गिन कर मैं बदला लूँगा कसम याज खाता हूँ तु गुडिया से कह दे मा ना बुजदिल उसका भाई है सुनकर नाटा लो यारो सिर्फ सुनकर नाटा लो यारो एक फोजी के ज़स्बातों को इन बातों को एक फोजी का दर्द भारत मता की जे भारत मता की जे भारत मता की जे